इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि आप फिनो पेमेंट्स बैंक में ऑनलाइन डिजिटल सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। फिनो पेमेंट्स बैंक में online digital saving account open करने के लिए आपके Aadhaar Card से मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है। और अगर DOCUMENTS की बात कर लें तो आपके पास Aadhaar card, PAN card, mobile number, email ID ये होना चाहिए। इसके साथ ही इसमें आपको एनुअल मेंटेनेंस चार्ज फोर फिफ्टी रुपीज़ का हर साल पेड करना पड़ेगा। जब आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन करेंगे तो फोर फिफ्टी रुपीज़ आपको अकाउंट में अपने फंड deposit करना पड़ेगा। उसके बाद ही आपका अकाउंट एक्टिवेट होता है। जैसे आप अकाउंट पाँच मिनट के अंदर ओपन कर पाएंगे, उसके बाद चौबीस घंटे में आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाता है। एड्रेस पर आपका वीजा डेबिट कार्ड आपको डिलीवर कर दिया जाता है। तो बने इस वीडियो में तक मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा फिनो पेमेंट्स बैंक में ऑनलाइन आप डिजी सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आपका स्वागत। चलिए शुरू करते हैं। फिनो पेमेंट्स बैंक में डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए आपको फिनोपे का मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। ये एप्लीकेशन की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वो इंस्टॉल करने के बाद इसे आप ओपन करेंगे। आपसे जितने भी परमिशन मांगता है यहाँ पर आप परमिशन अलाउ करेंगे। जैसे आप परमिशन अलाउ करेंगे तो यहाँ पर देखिए फोर डिजिट का लॉगिन पिन डालने के लिए बोला है, लेकिन अभी हमारे पास अकाउंट ही नहीं है तो लॉगिन पिन कैसे डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए नीचे ऑप्शन मिल जाएगा डिजिटल अकाउंट ओपनिंग, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहीं से आप डिजिटल अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सबसे फर्स्ट में यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। जैसे यहाँ पर आप मोबाइल नंबर देंगे तो मोबाइल नंबर आपका वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप अपनी नीचे ईमेल आईडी देंगे, ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रेफरल कोड यहाँ पर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा और वीडियो के डिस्प्ले में भी आपको रेफरल कोड शो हो रहा है, यहाँ पर रेफरल कोड डालेंगे। और यहाँ पर ध्यान रखना है कि PAN Card आपके पास होना चाहिए, मोबाइल नंबर से Aadhaar Card लिंक होना चाहिए, यानी Aadhaar Card से मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, बैकग्राउंड आपका अच्छा होना चाहिए, गुड इंटरनेट connectivity होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर आप देंगे उस पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर आ जाएगा, ऑटोमेटिक यहाँ पर डिटेक्ट कर लेगा। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आधार नंबर आपको डालना है, तो यहाँ पर जो भी आपका आधार नंबर रहता है आधार नंबर डालेंगे। उसके बाद नीचे आधार नंबर वेरीफाई होने के बाद यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा PAN Card नंबर, तो यहाँ पर आप अपने PAN Card का नंबर डालेंगे और यहाँ पर जैसे PAN Card का नंबर डालेंगे PAN Card भी वेरीफाई हो जाएगा। पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन में नो रहेगा। यहाँ पर आप टर्म एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पर दोनों आप टिक मार्क करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके Aadhaar Card से जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर ओटीपी सेंड किया जाता है। ओटीपी यहाँ पर आ जाएगा one three nine five five two, यहाँ पर ओटीपी डालेंगे। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो my mobile number is not link with Aadhaar, तो आप अकाउंट ओपन नहीं कर पाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशन आ जाएगा। आपके Aadhaar Card PAN Card से काफी डिटेल्स ये मैच कर लेता है। जैसे आप देख सकते हैं आपका फोटो, आपका नाम, फादर नेम, नेशनलिटी, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, आपका PAN Card का नंबर पर जो भी एड्रेस रहता है यहाँ पर लोकेट कर लेगा। तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर mother's maiden name, mother's maiden name यानी माँ का शादी के पूर्व क्या नाम था, यहाँ पर नाम डालेंगे। उसके बाद मोबाइल बैंकिंग पर यस रहने देंगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर आप चूज कर लेंगे।
उसके बाद नीचे यहाँ पर ऑक्यूपेशन आप डाल देंगे, ऑक्यूपेशन क्या है। उसके बाद नेचर ऑफ बिजनेस आपका क्या है, तो जैसे यहाँ पर नेचर ऑफ बिजनेस हमारा क्या है हमने डाल दिया। उसके बाद एनुअल इनकम कितनी हो जाती है। उसके बाद मटेरियल स्टेटस आप सिंगल हैं या फिर मैरिड, तो यहाँ पर सिंगल है तो डाल देंगे। यहाँ पर आप टर्म एक्सेप्ट करेंगे तो नॉमिनी नेम आपका यहाँ पर बोला जाएगा, तो यहाँ पर नॉमिनी नेम यहाँ पर आप डाल देंगे। नॉमिनी का यहाँ पर सबसे पहले ईयर चूज करेंगे, उसके बाद यहाँ पर मंथ और डेट पर क्लिक करके डेट ऑफ बर्थ कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर नॉमिनी का date of birth as per address यहाँ पर सेम है तो यहाँ पर टिक मार्क कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पर प्लेटिनम डेबिट कार्ड डिलीवर्ड किया जाएगा। यहाँ पर इसकी लिमिट वगैरह दी जाती है। यहाँ पर आप फुल नेम डाल देंगे, क्या नाम चाहते हैं अपने डेबिट कार्ड पर, और यहाँ पर सी प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपको प्लेटिनम डेबिट कार्ड डिलीवर्ड किया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, पूरा फॉर्म आपके सामने रिव्यू करा दिया जाएगा, आप देख लेंगे। यहाँ टर्म एक्सेप्ट करेंगे, नीचे आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं customer agree to pay annual subscription fees four fifty rupees. यहाँ पर फोर फिफ्टी रुपीज का यहाँ पर एनुअल फीस लगेगा। टर्म एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पर देखिए your Digi account is open successfully, आपका सक्सेसफुली डीजी अकाउंट ओपन हो चुका है। और यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर फंड ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए मैसेज भी हमें आ गया। उसके बाद यहाँ पर पे नाउ वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको अपने डेबिट कार्ड की डिटेल्स देनी है, नेट बैंकिंग या फिर यूपीआई के थ्रू, जिस मेथड के थ्रू आपको पेमेंट करना है तो यहाँ पर आप पेमेंट करेंगे। तो यहाँ पर चलिए हम अब यूपीआई आईडी यहाँ पर डालते हैं। यूपीआई आईडी डालने के बाद यहाँ पर पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे पे नाउ करेंगे तो जो भी पेमेंट मेथड आप सेलेक्ट करेंगे उस पेमेंट मेथड से आपको यहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे हमने यूपीआई सेलेक्ट किया तो यूपीआई एप्लीकेशन हमें ओपन करना है और आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आपको अपने यूपीआई एप्लीकेशन से पेमेंट करना है। यानी आपको ट्रांजैक्शन पे लॉगिन पिन डाल के यहाँ पर पेमेंट कर देंगे तो ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा। और देख सकते हैं कि ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पर आपका अकाउंट का डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं bank account number, IFSC code और यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी भी यहाँ पर मिल गई है। अब यहाँ पर वीडियो केवाईसी आपको कंप्लीट करनी है। आपको अपना Aadhaar Card, PAN Card अपने साथ रखना है और व्हाइट या ब्लैक कलर का पेन आपको यहाँ पर ब्लैक या ब्लू पेन रखना है, व्हाइट पेपर शीट रखना है। डिवाइस में आपका माइक्रोफोन के कैमरा इनेबल होना चाहिए, बैकग्राउंड अच्छा होना चाहिए, internet connection. Proceed to video KYC option पर क्लिक करेंगे। सुबह नौ बजे से लेकर आपकी वीडियो केवाईसी स्टार्ट हो जाती है। परमिशन आप यहाँ अलाउ करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो केवाईसी का यहाँ पर सेशन स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ टर्म एक्सेप्ट रहेगा, स्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहीं से आप वीडियो केवाईसी स्टार्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आप चाहते हैं शेड्यूल करने का तो शेड्यूल लेटर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो स्लॉट देख सकते हैं अवेलेबल नहीं है। तो जिस भी डेट को यहाँ पर स्लॉट अवेलेबल रहेगा उस डेट को अगस्त में नहीं है स्लॉट अवेलेबल, तो यहाँ पर छोड़ देंगे। उसके बाद सितंबर जब भी रहता है स्लॉट अवेलेबल उस डेट को आप यहाँ पर अपनी वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर शेड्यूल लेटर पर हमने क्लिक किया, लेकिन यहाँ पर कोई टाइम स्लॉट अवेलेबल नहीं था, इसलिए यहाँ पर हम स्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहीं पर हम इंस्टेंट वीडियो केवाईसी अपनी कंप्लीट करेंगे। देख सकते हैं एम्प्लॉय यहाँ पर कनेक्ट हो जाएंगे और आपकी वीडियो केवाईसी कंप्लीट होगी। यहाँ पर ग्रीन टिक हो गया है, यानी आपको यहाँ पर एजेंट मिल जाएंगे। देख सकते हैं कि सेशन स्टार्ट हो रहा है। जैसे आपकी वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद आपका सक्सेसफुली अकाउंट 24 से 48 घंटे में एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप fino payment bank का मोबाइल ऐप भी लॉगिन कर सकते हैं और लॉगिन करने के बाद यहीं पर आप इसकी मोबाइल बैंकिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप fino payment bank में online digital saving account open कर सकते हैं। I hope दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ मैसेज कर सकते हैं। Neeli zero nine four. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।